Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कि आपके लाइफ में आने वाले समय में लव लाइफ, रिलेशनशिप और करियर और फाइनेंसेस, ओवरऑल आप बोल सकते हो हर एक चीज़ में क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ बनते हैं, क्या-क्या होने वाला है, ठीक है। क्योंकि काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रहे थे, ठीक है, regarding love life, regarding relationship, regarding career, तो मैंने सोचा आप लोगों के लिए चलो बना ही दूँ मैं। तो हम यहाँ पे करने वाले हैं वो reading that is through candle wax. Last में हम ओरेकल कार्ड्स के थ्रू भी वेरीफाई करेंगे। Okay, so this will be a timeless prediction, gender neutral reading, male female सभी के लिए है, but this is a general prediction. तो हो सकता है कि रेजोनेट करे, हो सकता है कि कुछ इन्फॉर्मेशन ना करे, तो जो कर रहा होगा प्लीज़ ले लेना, बाकी को जाने देना। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिए और Instagram में फॉलो करें। You can also subscribe my second channel. Okay, so now ये जो आप देख रहे हो वेसल, ये जो है ना plate, this is around hundred years old, more than hundred years old. और ये मैंने बहुत ज़्यादा संभाल के रखा था क्योंकि एक्चुअली बोल सकता हूँ मेरे मम्मी ने रखा है, because ये बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल एंसेस्टर से पास हो रहा है ये, तो काफ़ी ज़्यादा अहमियत है। ये एक ब्रास है, ठीक है, ब्रास का मेटल का बना हुआ है। तो डेफिनेटली मैं आशा रखती हूँ कि इसमें से हमें बेस्ट हमें आंसर्स मिलेंगे। तो let's see मेरे स्पिरिट गाइड्स, एंजल्स, एंसेस्टर्स हमें क्या-क्या मदद करते हैं ताकि आपके करियर में, आपके लव लाइफ, रिलेशनशिप में मैं बेस्ट से बेस्ट आपको गाइडेंस दे पाऊँ। So let's see, let's find out. So universe, spirit guides and angels, please help me, please find the truth now for my viewers. उनके लव लाइफ, रिलेशनशिप में, उनके करियर में क्या आने वाला है, क्या होने वाला है। स्टडीज से भी हम देख लेंगे क्योंकि आप लोग बोलते हो। So let's see. So universe, spirit guides, angels, please guide me in the right direction. Wow, पहली दफ़ा में जो मुझे यहाँ पे साइंस नज़र में आ रहा है वो है Aquarius, Gemini and Libra. Okay, air signs आ रहे हैं। सो डेफिनेटली मुझे इस तरह का फीलिंग बिल्कुल महसूस हो रहा है कि someone is going to get certain messages. हो सकता है कि आप अपना मेल बॉक्स खोलो। बहुत सारे लोग इस तरह से हो सकते हो कि कहीं ना कहीं पे आपने, आ, रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो करते हुए कुछ फॉर्म भरा था, एंड डेफिनेटली उसका जो रिजल्ट है, हो सकता है आपने एप्लीकेशन दिया था या आपने डेफिनेटली कुछ एग्जाम्स में अपियर हुए, तो जब उसका रिजल्ट होगा it will become definitely positive. But आपको फ्लेक्सिबल रहना है, ओपन रहना है। मुझे लग रहा है आपको हमेशा ये महसूस होता है, चाहे लव लाइफ रिलेशनशिप में हो, चाहे अपने निजी ज़िंदगी में हो, चाहे करियर में हो, आपको महसूस होता है कि आप ही के साथ हमेशा नेचर या यूनिवर्स परीक्षा क्यों लेते हैं, आप ही के साथ ट्रायल एंड एरर क्यों होता है, आप ही के टाइम पे रूल्स रेगुलेशंस क्यों बढ़ जाते हैं। फॉर एग्जांपल मैं बता सकती हूँ कि मैं जब एग्ज़ाम्स दे रही थी, फॉर एग्जांपल यूजीसी नेट, उस दौरान ही सीट्स जो था ओवरऑल ट्वेल्व परसेंट की जगह पे सिक्स परसेंट हो गया, मतलब एकदम फाइनली सिलेक्टेड स्टूडेंट्स को ही लिया गया and and then I got selected. बहुत ज़्यादा हार्डशिप्स हुए, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल्स हुए and then I got, but उतना उतना साल से ट्वेल्व परसेंट ही था, अचानक सिक्स परसेंट हो गया। तो वो इसलिए मेरे पास एक सीख था कि मैं कुछ सीख पाई, बहुत कुछ एक्सपीरियंस उससे हुआ, ठीक है, डिस्कवर कर पाई मैं अपने आप को, ठीक है, तो ज्ञान हुआ बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा यूनिवर्स आपका पेशेंस लेवल टेस्ट कर रहा है, यूनिवर्स आपका सहन शक्ति टेस्ट कर रहे हैं कि आप कितना हार्ड आप बन सकते हो, कितना स्ट्रांग आप बन सकते हो। मुझे लग रहा है बहुत सारे लोग उस करियर के लिए एम कर रहे हो जहाँ पे आपको लग रहा है बहुत ज़्यादा मटेरियल गेन आपको मिलेगा, पैसा आपको मिलेगा, ठीक है, लॉन्ग टर्म में आप पैसा को कमाना चाहते हो। और यहाँ पे दिख रहा है मुझे वो सिनबाद द सेलर वाला कॉमेडी मुझे याद आया, एनिमेशन। हो सकता है कि आप लोग कुछ एनिमेटेड, कुछ ग्राफिक्स, कुछ VFX, something you are going to create. हो सकता है कि उस फील्ड में आप जाने की कोशिश कर रहे हो, सम सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग और something like that, okay, cartoons, animations, maybe in science field you want to go. Universe आपको बोल रहे हैं कुछ समय आपको ज़रूर निकालना है regarding your yoga, fitness, training, ताकि आप हेल्दी बॉडी के, कुछ लोग हो सकता है कि आप लोग मिलिट्री आर्मी में भी जाना चाहते हो, want to have your career over there, पर आपको फिटनेस भी वहाँ पे आपको टेस्ट पास करना है, ये याद ज़रूर रहे। कुछ लोग इस तरह का जॉब में जाने वाले हो जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे। Regarding your love life and relationship, मुझे लग रहा है धीरे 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 आपके पार्टनर एंड आप बोथ, ठीक है, बहुत धीरे धीरे आप लोग करीब आ रहे हो। You are just coming close okay together चाहे आप इस पर्सन को जानते हो या इस पर्सन को नहीं जानते हो but you are building blocks ठीक है, यहाँ पे। बहुत ज़्यादा ढेर सारा प्यार होगा। कुछ लोगों के लिए जो एक अनफिनिश्ड लव स्टोरी था डेफिनेटली वो फिनिश होगा। ओके, मुझे लग रहा है बहुत सारे लोग आप लोगों को मदद करने वाले हो स्पेशली इन your career कि जहाँ पे आपको सहायता मिलेगा आपका असिस्टेंस मिलेगा लोगों से। हो सकता है कि आप जिनसे भी डील कर रहे हो आपके डीलर आपके सप्लायर आपके कलीग्स आपके बॉस काफ़ी ज़्यादा आपको मदद करे। आपके टीचर्स आपके प्रोफेसर्स आपके खुद के बैचमेट्स आपको मदद करें। यहाँ पे मुझे लग रहा है ये मैसेज ज़रूर है आपके लिए कि बहुत ऊंचाई तक तो आप जाओगे, ठीक है, डेफिनेटली कुछ लोग डेफिनेटली क्योंकि आप लोग प्रिपेयर हो रहे हो उसी चीज़ के लिए, लेकिन बहुत ऊंचाई जाने के बाद आप ग्राउंडेड ज़रूर रहना, ठीक है, फ्लेक्सिबल होना ज़रूर, क्योंकि एक मूवी का याद अभी भी मुझे है, पता मुझे मूवी का नाम शायद था I I forgot the name, जहाँ पे मिस्टर अक्षय कुमार बोले थे ओके प्रियंका चोपड़ा को कि ऊंचाई तो आप भर रहे हो, लेकिन बहुत ऊंचा जाने से अगर आप किसी को साथ में नहीं ले रहे हो, चाहे वो अपने फैमिली फ्रेंड्स या पार्टनर को, आपको अकेलापन ही महसूस होगा। तो वो वो कंडीशन ना रहे, ठीक है। आप हमेशा यहाँ पे देखो कंप्लीशन यहाँ पे ज़ीरो आ रहा है, यहाँ पे साइकिल कंप्लीट हो रहा है, the world is getting completed, so of course you will achieve more, prosperity आ रहा है, फाइनेंशियल गेन भी होगा, इन्वेस्टमेंट्स करोगे लाभ भी होगा आपको, पैसा बहुत ज़्यादा कमाओगे, शोहरत मिलेगा, ट्रैवल करोगे, ठीक है, ऑफ कोर्स। तो बट सब सब लोगों को साथ में लेके चलना है, ठीक है। यूनिवर्स यही आपको सलाह दे रहे हैं, गाइडेंस देना मेरा बात है, फॉलो करना आपका बात है, ओके। जो होने वाला है मैं आपको बता रही हूँ यहाँ पे, ऑल राइट। ऐसा ज़रूर चेक करना, वेरीफाई करना हर एक डॉक्यूमेंट्स को साइन करने से पहले। मुझे लग रहा है यहाँ पे मैसेजेस आपको डेफिनेटली मिलेगा, email, communication, text, of course you are going to receive, okay, all right. यहाँ पे the letter L is formed over here, the letter J is formed, O is formed, okay. कुछ लोगों के घर में मुझे लग रहा है कि यस आप लोग ना हम्म अपने घर में ना बहुत ज़्यादा हैंगर्स रखे हो, वहाँ पे कपड़े को टांग के रखे हो या अपने कपड़े को सुखाने दिया है, उसके बाद आप रीडिंग देख रहे हो। Something is hanging, clothes are hanging, कुछ कपड़े लटक रहे हैं आपके खुद के रूम पे या बाहर, कुछ हैंगिंग है, ठीक है, ऑल राइट।
मुझे लग रहा है कुछ लोग यहाँ पे बहुत बड़े आर्टिस्ट बन सकते हैं, क्रिएटिव फील्ड में जा सकते हैं। यहाँ पे मुझे लग रहा है किसी के साथ आपका डेफिनेटली यूनियन में आने वाले हो आप। Of course union is also there, क्योंकि मैं लव, रिलेशनशिप और करियर में एक साथ मैं गाइडेंस दे रही हूँ। यहाँ पे यूनियन, रिकंसिलिएशन, फिर से मिसअंडरस्टैंडिंग दूर होना, ठीक है, किसी के साथ मिलन होना, बातचीत को, पुराने बातचीत को भूल जाना, फिर आगे बढ़ना ज़िंदगी में, किसी के साथ फिर से मुलाकात, न्यू बिगिनिंग, नई शुरुआत डेफिनेटली यहाँ पे होने वाला है। ओ wow, again a treasure pot is the treasure. So of course कुछ खजाना हो सकता है कि आपके पूर्वजों ने, ठीक है, आपके लिए कुछ सीक्रेटली कुछ लिख दिया हो, या आपके लिए छोड़ जाएंगे, या आपके पेरेंट्स हो सकते हैं कि आपको पता चलेगा। जिस तरह से होता है ना कि एनवेलप में एक सीक्रेट चाबी हो जाता है, जो डेफिनेटली हो सकता है कि कुछ आपके लिए एज लिगेसी छोड़ के जा रहे हैं जो आपको मिलने वाला है, या उनका कुछ टैलेंट आपको डेफिनेटली मिलेगा, जिस तरह से आप उसको अपने ऑक्यूपेशन पे, मतलब अपने व्यवसाय पे, अपने पेशे पे उसको यूज़ करोगे और बहुत ज़्यादा आप अपना नाम, दौलत, शोहरत कमाओगे। बहुत कुछ मुझे आज पॉजिटिवली करियर पे गाइडेंस दिखाई दे रहा है और लव में भी काफ़ी ज़्यादा कॉन्क्रीट रिलेशनशिप बनते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहा है। So everything is getting, you can say, in a full circle. आज जो कैंडल का जो ड्रॉपिंग्स आ रहा है वो भी एक सर्कल सर्कल ही बन रहा है। ओके, हर कंटेनर ही गोल होता है, राइट? हर एक कंटेनर गोल होते हैं, बट यहाँ पे जो मुझे, मैं यहाँ पे देख रहे हो ना, यहाँ पे it's taking the circle over here. Okay, मैंने आपको बताया था कि ये जो वेसल है, क्योंकि ये जो चीज़ है ना, इसका बहुत ज़्यादा अहमियत है, क्योंकि ये मेरे पूर्वजों से दिया हुआ है ना चीज़, तो of course. All right, so eight number is visible over here. Eight किसी का बर्थडे हो सकता है, या हो सकता है within eight weeks to eight months. The month of August can be also very important. मुझे लग रहा है कि किसी के आ, आपके पापा या हो सकता है कि आपके कोई मेल मेंबर आपके घर में होंगे जिस वक्त आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे और वो आपके तरफ इस तरह से देख रहे होंगे, तो आपने शायद आ, आप कुछ बोलोगे कि रीडिंग देखने के बाद, या वो आपसे कुछ पूछेंगे, कुछ जवाब आप उनको दोगे, कुछ डायरेक्शंस वो शायद आपको दिखा सकते हैं, या कुछ आपको शायद वो बोलते हो, काफ़ी ज़्यादा गाइडेंस देते हो, इस तरह से हो सकता है। ओके, पाइसिस यहाँ पे किसी के राशि हो सकते हैं। बेसिकली मुझे लग रहा है कि कुछ लोग ट्रैवल्स करने वाले, उसके पहले आपको बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराना पड़ेगा, टाइम आ जाएगा may be for the visa और समथिंग।
आपको वीज़ा के लिए हो सकता है इधर उधर बहुत ज़्यादा भागना पड़े, दौड़ना पड़े, ठीक है, एजेंसीज के पास जाना पड़े, अपने डॉक्यूमेंट्स को बार बार आपको पेश करना पड़े, इस तरह से हो सकता है। ओके, ऑल राइट। किसी के घर में पेट है तो वो चुपचाप एक कॉर्नर में बैठा हुआ है या बैठी हुई है। ऑल राइट, और देखते हैं कि क्या आ रहा है आपके लिए। पैगाम तो डेफिनेटली आपके लिए आ ही रहा है, that is for sure. यहाँ पे मुझे लग रहा है काफ़ी ज़्यादा आप ओवर एक्साइटेड होंगे, बहुत ज़्यादा अपने लव लाइफ को लेके, और काफ़ी ज़्यादा आप खुशखबरी अपने फ्रेंड्स को या अपने फैमिली को डेफिनेटली शेयर करने वाले हो कि सब कुछ सही हो गया है। ये खुशखबरी मेरे कमेंट सेक्शन पे भी आने चाहिए कि सब कुछ सही हो चुका है, सब कुछ सही हो जाएगा। ओके, सो पार्टनर्स की तरफ से भी मुझे लग रहा है कोई रिस्पॉन्सेस आपको मिल जाएगा। किसी के घर में काफ़ी ज़्यादा स्टैचूज़ होंगे यहाँ पे। ओके, वाइट कलर के statues I am specifically mentioning. यहाँ पे आपके ड्रेसेस आप शायद पहनोगे, हो सकता है कि आप पहन के रखो, मे बी गोल्डन कलर और समथिंग लाइक that. कुछ लोग यहाँ पे क्रिप्टो करेंसीज या कोई फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट सब करने वाले हो, काफ़ी ज़्यादा वो फ़ायदेमंद रहेगा आपके लिए। But again you should consult some financial consultant. या हो सकता है फाइनेंस फील्ड में आप काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट हो और वहाँ पे आप बहुत ज़्यादा अच्छे करके वहाँ पे दिखाओ। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में शायद आपका जॉब लग जाए, यानी बैंक और समथिंग लाइक that. Okay, जो जो जिस तरह से मैसेजेस आते रहेंगे मैं बोलते जाऊंगी। कुछ घने बादल जो छाए थे आपके लाइफ में, कन्फ्यूशंस के बादल, वो डेफिनेटली हट जाएंगे, ठीक है। क्लैरिटी आपको डेफिनेटली मिलेगा। यहाँ पे फिर से देखो जिस तरह से, जिस तरह से टी पॉट यहाँ पे आ रहा है, सो समथिंग मुझे लग रहा है कि चाय पीने से जिस तरह से सुस्ती आता है ना, जिस तरह से रिफ्रेशमेंट्स आते हैं, जिस तरह से माइंड कूल हो जाता है, उस तरह से कुछ न्यूज़ सुनने के बाद ना आपका माइंड फुल्ली रिलैक्स होगा, fully. Okay, so relaxation news is also coming for you. या बहुत ज़्यादा मौज मस्ती भी करने वाले हो, जो मुझे लग रहा है अपने प्राइवेट लाइफ में। मुझे लग रहा है इस तरह का खुश, wow. So you can ask any wishes before it goes to end, ठीक है। आप मांग लो कोई भी विश, ठीक है। I am giving you time, आप मांग लो कोई विश। यूनिवर्स स्पिरिट गाइड्स मेरे व्यूअर्स के सारे विशेस को फुलफिल करना।
तो यहाँ पे जो मुझे जिस तरह से यहाँ पे महसूस हुआ है कि चाहे आप जो भी इनिशिएटिव लो, आपके लाइफ में जो भी स्ट्रगल्स आए हैं, चाहे आपको रूल्स रेगुलेशंस का सामना काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे करना पड़ा है, बट लास्ट में जाके तो मुझे सक्सेस ही सक्सेस नज़र आ रहे हैं। Okay, specially if you are also student, if you are going for any type of career, अगर आपके लव लाइफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का भी बात किया जाए तो काफ़ी ज़्यादा pampering, lovable relationships you are definitely attracting in your life. Okay, so देख लेते हैं, इसका कंफर्मेशन कर लेते हैं हम विद द ओरेकल कार्ड से। Okay, so let me see it. So universe, spirit guides and angels, please guide me, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लाइफ में love life, relationship as well as career में उनके लिए क्या गाइडेंस है, क्या आने वाला है। प्योर इंटेंशन, तो किसी का आपके ऊपर प्योर इंटेंशन होगा, मतलब क्या है, कोई भी गलत इरादे से आपके पास नहीं आएगा, चाहे वो आपके लव लाइफ हो, रिलेशनशिप हो। देखो, the fairy of manifestation will help you to use your wishes wisely, manifest your heart's desire with pure intention. आप अगर शिद्दत से भी कुछ मांगा है, शिद्दत से मांगा है ना, तो वो आपको डेफिनेटली हासिल होगा। वाओ, फ्रेंडशिप, देखो मैंने आपको बताया था बहुत ज़्यादा फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा बैचमेट्स, कलीग्स, सबऑर्डिनेट्स आपको आपका साथ देने वाले हैं, ठीक है। जो आपको देखो यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है, who will support and encourage you on your journey to fulfil your dreams. बहुत सारे साथी, एटलीस्ट दो से तीन फ्रेंड्स आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं आपके करियर में, आपके लव लाइफ में, आपके रिलेशनशिप में। प्रोटेक्ट योर ड्रीम्स, तो डेफिनेटली मुझे ये भी आपको सलाह देना है कि चाहे वो आपके पर्सनल कुछ हो, किसी से मिलने जाना हो, चाहे आपके जॉब हो या कुछ स्टडीज़ रिलेटेड हो, किसी के साथ वो करने के बाद फिर शेयर करना है, ठीक है, ना कि पहले ही कर देना है। Okay, true wisdom, the tree will help you navigate through your current situation. तो पेड़ पौधे के आसपास थोड़ा सा आप रहिएगा, नेचर के आसपास, वो आपको काफ़ी ज़्यादा गाइडेंस आपको डेफिनेटली देने वाले हैं। And definitely if you are aiming at the star, so definitely your fulfilment, your wishes fulfilment is definitely there. तो यहाँ पे हमें पता चला कि रीडिंग जो यहाँ पे दिखाया था कि फ्रेंड्स से हमें बहुत ज़्यादा कोऑपरेशन मिलेगा, हमें बहुत ज़्यादा सहायता मिलने वाला है, ठीक है, हमारे ड्रीम्स फुलफिल होने वाले हैं, तो वो ऑफ कोर्स यहाँ पे सच्चाई साबित हुआ। So therefore the candle prediction has come true and I hope you had liked it. If you liked it, please do subscribe, share and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness. Thank you guys and love you a lot.